नमस्कार मित्रों, आरोग्य जीवन यात्रा में आप सबका स्वागत है। मैं नेचुरोपैथ डॉक्टर राजेश पटेल बोलता हूँ। मैं अपने आप को ग्रीन डॉक्टर बोलता हूँ। क्यों? क्योंकि हम यहाँ सिर्फ डाइट से ही हमारी बीमारी ठीक करने की बातें करते हैं। तो आ, मैं बेसिकली सिविल इंजीनियर हूँ, योगा मास्टर हूँ और नेचुरोपैथ की भी मैंने पढ़ाई की है। साथ में फूड एंड न्यूट्रिशन का भी मैंने अभ्यास किया है। तो ग्रीन डॉक्टर और रेड डॉक्टर, एलोपैथी का खुद का सिंबल रेड कलर का है और रेड कलर आप सबको पता है डेंजर की निशानी है, तो वो जोखम वाला है। आपको हो सकता है तो बिना जोखम से अपने शरीर की समस्याएं ठीक करने का प्रयत्न करना चाहिए। कोई रास्ता नहीं है, इमरजेंसी है तो आप एलोपैथी की ट्रीटमेंट ले लो, लेकिन हर रोज आप एलोपैथी की दवाई खा के जियोगे तो जीवन में ज़्यादा समस्याएं बढ़ेगी, शरीर में तकलीफें बढ़ेगी। तो योगाहार को मैं आहार का इंजीनियरिंग कहता हूँ। आप खान पीन में छोटी छोटी बातें का ध्यान रखिए, आपको शरीर में समस्या रहेगी नहीं और है तो अपने आप ठीक हो जाएगी। आरोग्य का पंचामृत क्या कहता है कि भी मैं पांच बातें आपको बताता हूँ जिस हेल्थ के लिए रिलेटेड है। आपका सेहत अच्छा, सेहत अच्छी रहे इसके लिए आपको पहला ध्यान ये रखना पड़ेगा कि बीमारी आती है पकाया खुराक तीनों टाइम बिना चबा के। तो ये सारे मुद्दे पहले टॉपिक में हैं। आप चबा के खाओगे नहीं तो जल्दी बीमार पड़ोगे। तीनों टाइम पकाया एसिडिक खुराक जरूरत से ज्यादा खाओगे तो भी बीमार पड़ोगे। मेहनत नहीं करते और खाओगे तो बीमारी आएगी। तो बीमारी आने की वजह है तीनों टाइम पकाया खुराक बिना चबा के खाने से। बीमारी नहीं आती है अल्कलाइन यानी कि कच्चे खुराक से, बिना पकाया खुराक आप खाइए तो बीमारी आएगी नहीं। अब बीमारी हो चुकी है तो इसके पीछे दो कारण है। एक तो शरीर में इकट्ठा हुआ कचरा, या तो शरीर में आपको जो रिपेयरिंग यानी कि मेंटेनेंस के लिए जो पोषक तत्व देने थे वो आपको नहीं मिल रहे। ये दो कारण से बीमारी आई है, तो उसको निकालनी है तो आपको ये दोनों कारण को सॉल्व कर लो। कचरा इकट्ठा हुआ है निकाल दीजिए, तो उपवास कीजिए, कचरा निकल जाएगा। खट्टे फल से भी कचरा निकल जाएगा। और साथ में माल न्यूट्रिशन की समस्या है, न्यूट्रिशन की कमी है तो वो दे दीजिए, आपकी समस्या में से आप बाहर आ जाओगे।
चौथी बात यह है कि रोग से बचने के लिए आपके शरीर में कचरा इकट्ठा ना हो दो। तो हर रोज एनिमा लीजिए या तो मल शुद्धि ले लीजिए, आपकी पेट साफ रहेगी तो बीमारियां कम आएगी। खून के अंदर कचरा बढ़ गया है, सर्दी जुकाम हो गया है तो एक दिन उपवास कर लो तो आप बच जाओगे, आगे बीमारी से बढ़ोगे ही नहीं। तो बचने के लिए शरीर सफाई जरूरी है और हर रोज अपने खुराक में खट्टे फल शामिल कर लो तो कचरा इकट्ठा होगा नहीं, बीमारी आएगी नहीं, बीमारी से रोग से बच जाओगे। लास्ट पांचवी बात यह है कि डेयरी प्रोडक्ट शरीर की जैसी प्रकृति, कफ वाले का कफ बढ़ाता है, पित्त वाले का पित्त बढ़ाता है, वायु वाले का वायु बढ़ाता है। तो आप डेयरी प्रोडक्ट से बचे बीमार है तो। बीमार नहीं है खाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बीमारी आई है तो आप उसको अवॉइड करो तब तक जब तक आप बीमारी में से ठीक ना हो जाओ। तो ये आरोग्य की पांच बेसिक बातें हैं। ये सारी बातें को डिटेल में आपको समझनी है तो हमारी योगाहार यूट्यूब चैनल पे जाइए, NDS Yogahar natural diet system Yogahar नाम की ये यूट्यूब चैनल है, वहां आपको पूरा कोर्स का प्लेलिस्ट मिलेगा। हाँ, एक एक वीडियो आप समय निकाल के देखिए। जो लोग नए हैं उसको तो मैं खास बोलूँगा कि वो लोग देख लें। आपको लिंक चाहिए तो मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए, हेलो हाई, आपको एक रिटर्न मैसेज आ जाएगा, इसमें आपको लिंक मिल जाएगी। और खास चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि हम हर रोज एक नया वीडियो देते हैं, रखते हैं, आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलता रहेगा। बाबा के प्रश्नों पे हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। कल हमने सातवें नंबर का प्रश्न पे चर्चा किया था कि भी कोलेस्ट्रॉल के रोगियों में कोलेस्ट्रॉल यानी कि ट्राइग्लिसराइड कम करने का और लीवर पर साइड इफेक्ट रहित एलोपैथी में क्या इलाज है। तो इसके ऊपर हमने कल बेसिक चर्चा की थी, कोलेस्ट्रॉल क्या है, अच्छा खरा, कौन सा है, खराब क्या है, खान पीने में क्या ध्यान रखना है। आज का सवाल है, क्या फार्मा इंडस्ट्री के पास सिर दर्द और माइग्रेन का कोई परमानेंट सॉल्यूशन है जिसके बार बार सिर दर्द और माइग्रेन न हो, जिससे एक बार दवा खाए और परमानेंट सिर दर्द माइग्रेन बंद हो जाए, ऐसी कोई सॉल्यूशन है? तो माइग्रेन का एलोपैथी के पास ऐसा कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। वो दवाई खिलाते रहते हैं, साइड इफेक्ट बढ़ती रहती है, एक दवाई की इफेक्ट कम होती है, दूसरी चालू करते हैं, एक की साइड इफेक्ट एक में आती है, दूसरी की दूसरी जगह साइड इफेक्ट आती है।
ऐसा बोला जाता है कि करीब 60 से ज्यादा माइग्रेन की बीमारी है, 60 से ज्यादा प्रकार की। इसमें अलग-अलग टाइप की होती है। तो पहले तो टेंशन हेडेक, आपको कोई बात की चिंता बढ़ जाए तो आपका हेड जो है वो पेन करने लगता है, दुखने लगता है। तो टेंशन आता है तब माथा भारी होता है, पेन होने लगता है। दूसरा होता है माइग्रेन, ये अलग प्रकार का एक हेड सर दर्द है जिसको माइग्रेन बोलते हैं। तीसरा है क्लस्टर हेडेक, पर्टिकुलर जगह, मान लो आंख के आस के है, यहाँ है, यहाँ है, पीछे है, कहीं पर्टिकुलर लोकेशन पे आपको हेडेक हो रहा है। साइनस हेडेक, या आपके जो वायु कोतर है अंदर कफ भर चुका है, साइनस फूल चुके हैं, तो इसके हिसाब से श्वास लेने में दिक्कत आ रही है और आपको पेन हो रहा है। हाइपरटेंशन, ज्यादा बीपी के कारण आपके माथे पे पीछे के हिस्से में आपको भारी भारी लगता है और हेडेक होता है। और ये आंख और कान के बीच में पर्टिकुलर लोकेशन भी, भी एक प्रकार का माइग्रेन होता है। तो ये अलग-अलग जगह अलग-अलग टाइप के सिर दर्द के माइग्रेन के प्रकार है। इसके अलावा आपको कोई चोट लग जाए, एक्सीडेंट हो गया, चोट लगी माथे में, तो वो ट्रॉमेटिक सिर दर्द बोलते हैं कि भाई एक्सीडेंट के कारण आपको हो गया है। कई बार एकदम तेज सिर दर्द होता है, हाँ, कई बार आप एकदम ज्यादा दौड़ गए, एकदम ज्यादा भार उठा लिया और आप एकदम थक गए एकदम, तो ऐसा कोई आपको अनुभव नहीं था आपकी बॉडी को और आपने ऐसा काम कर लिया, तो उस टाइम भी आपको तेज दर्द हो सकता है। ये, ये थोड़ा टेम्पररी है। जवा ज्यादा दवाई खाते रहोगे तो बाद में आपको रिबाउंड, रिबाउंड सिर दर्द हो सकता है। ये एक दवाइयों की साइड इफेक्ट का सिर दर्द है। क्लस्टर सिर दर्द जो होता है पर्टिकुलर लोकेशन पे, वो तो बहुत गंभीर होता है और ऐसा लगता है कि मैं सुसाइड कर लूं। तो यहाँ जो ऐसे ऐसे लपकारे लगते हैं ये क्लस्टर सिर दर्द में। थंडर क्लैप, कोई आपको मार रहा हो, हेडेक के हथौड़ा झींक रहा हो, ऐसे प्रकार का भी आपको सर दर्द हो सकता है।
एलर्जी की भी सर दर्द होती है, साइनस और एलर्जी की। मौसम, जब मौसम चेंज होती है, हाँ, एक ऋतु या बीजी ऋतु में चेंज होता है वातावरण, उस टाइम भी आपको इस प्रकार के सिर दर्द हो सकते हैं। हाइपरटेंशन के सर दर्द भी हो सकते हैं, दोनों साइड आपको शरीर के दोनों साइड हो सकते हैं। हार्मोनल बैलेंस जब बिगड़ता है, उतार चढ़ाव आता है हार्मोन्स में, तभी भी मोनोपोज के टाइम में भी ऐसी समस्याएँ होती है बहनों को खास करके। टेंशन वाला जो हेडेक होता है वो पूरा कवर करता है पूरे माथे में और कई दिनों तक रहता है जब तक टेंशन नहीं जाती है। और माइग्रेन में कोई एक जगह होता है और वो ज्यादा दर्द करता है, तेज और भयंकर होता है। तो ये सारे प्रकार के अलग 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 है सर दर्द। अब सर दर्द में एलोपैथी के पास तो ट्राई एंड एरर के अलावा कोई रास्ता नहीं है। आप पहले डॉक्टर के पास जाओगे तो आपके सिम्टम्स देख के आपको चेक करेगा, हाँ बीपी चेक करेगा, बीपी के कारण है तो बीपी की दवाई दे देगा, हाँ दूसरी कोई सिम्टम्स है तो इसके हिसाब से चेक करेगा। तो बॉडी चेकअप करके आपको जो थोड़े बेसिक सिम्टम्स दिखेंगे उसके ऊपर दवाई देंगे और दवाई चालू रखनी पड़ेगी, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। और एलोपैथी की दवाई की साइड इफेक्ट है वो डॉक्टर खुद कबूल करते हैं, तो उनके पास इतना परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है हेडेक का। और ये सॉल्यूशन के पीछे जो दवाइयाँ देते हैं उसके साइड इफेक्ट बहुत बड़ी होती है। लंबे टाइम दवाई खाने से काफी भयंकर बीमारियाँ नई खड़ी हो जाती है, वो सबको पता है। आयुर्वेद के पास समाधान क्या है? तो आयुर्वेद क्या करती है, वो नाड़ी बेज आपको ट्रीटमेंट करता है। हाँ, एक्चुअली तो वही उत्तम है, क्योंकि असली जो नाड़ी वेद है, जो आयुर्वेद आचार्य है, वो आपकी नाड़ी चेक करते हैं और आपकी नाड़ी यानी कि आपके खून की प्रकृति कैसे चल रही है वो चेक करके आपको कफ के कारण हुआ है, पित्त के कारण हो रहा है, वायु के कारण हो रहा है, वो पता करते हैं। तो इसके हिसाब से आपको दवाई देते हैं, परहेज दे देते हैं। तो जो होशियार आयुर्वेद डॉक्टर है वो जो नाड़ी में जितने होशियार चेक करने में उतना जजमेंट परफेक्ट और उतनी वो ट्रीटमेंट अच्छी कर पाते हैं।
तो नाड़ी चेक करके सही कारण पता चल सकता है। एलोपैथी का काम अलग है, आयुर्वेद का वो अपना एक आखिर पूरा रास्ता ही अलग है। वो नाड़ी नाड़ी वो लोग जोला साहब बोलते हैं एलोपैथी वाले, लेकिन नाड़ी देखने वाले, हाँ, आ, दो साल पहले है Ahmedabad रिवर फ्रंट में हेल्थ के ऊपर सरकार ने आयुर्वेद का एक एग्जीबिशन रखा था, तो वहाँ जंगल विस्तार में रहने वाले, हाँ, बिना पढ़े लिखे लोग जो जंगल में घरगथु वैद्य सारवाल देते हैं, ऐसे लोग वहाँ बिठाए थे जो लोग नाड़ी चेक, नाड़ी देख के आपकी प्रकृति चेक करके बताते थे कि भी आपको कफ है, आप पित्त वाले हो, वायु वाले हो, और उसकी क्या करना चाहिए वो देता। कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं, ऐसे लोगों को वहाँ बिठाया था सरकार ने। तो वो भी अच्छा काम कर रहे थे। ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके पास सर्टिफिकेट हो। हाँ, गाँव में जब दादी होती है तो उसको अनुभव से पता है कि बच्चा क्यों रो रहा है। हाँ, बच्चे को गैस हो गया है तो वो तुरंत, हाँ, ये आ, तड़का लगाने की हींग आती है, तुरंत वो नाभि में चिटके लगा देती थी, उनका गैस खत्म हो जाता था, बच्चा रोना बंद हो जाता था, उसको पता चल जाता था। डॉक्टर के पास जाओगे तो वो चेकअप कराओ, ये टेस्ट कराओ, ये कराओ, ये कराओ, तब तक तो बच्चा अधमुआ हो जाता है। हाँ, तो ये सारी आ, स्वीकार करनी पड़ेगी सारी बातें आपको। तो नाड़ी बेस्ड जो ट्रीटमेंट है वो अच्छी और लंबे समय तक आपको बिना साइड इफेक्ट से ट्रीटमेंट कर सकता है। तो आयुर्वेद गलत नहीं है, अच्छा है, लेकिन उसके लिए होशियार डॉक्टर चाहिए, होशियार नाड़ी चेकअप करने वाले चाहिए, ठीक है। और दवाइयाँ जो होती है आयुर्वेद की, उसमें थोड़े, क्योंकि भस्म ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं और भस्म के कारण हेवी मेटल्स की समस्याएँ बढ़ती है, ये पण ये सच्ची बात है। योग क्या करता है? तो योग सब बीमारियों में कॉमन ट्रीटमेंट है। आप योग करके सारी बीमारी ठीक कर सकते हो, कुछ भी प्रकार की, हाँ, लेकिन उसके लिए आपको पूरा योग का पैकेज करना पड़ेगा। आपको वार्म वार्म अप, जॉगिंग से लेके आसन करने पड़ेंगे, प्राणायाम करने पड़ेंगे, बंद करने पड़ेंगे, और जरूरत पड़े तो षटकर्म भी करने पड़ेंगे। षटकर्म भी, षटकर्म में होती है नेति, धोती, बस्ती, कपालभाति, त्राटक, नौली क्रिया।
मान लो आपके साइनस की समस्या है, अंदर कफ भर चुका है और आपको हेडेक हो हो रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जल नेति करनी पड़ेगी। हाँ, पानी पानी का एक छोटा सा पात्र रहता है, इसमें थोड़ा वार्म, थोड़ा सा वार्म और इसमें सेंधा नमक डाल के वो पानी यहाँ से अंदर घुसाया जाता है, फिर अंदर जाता है पानी और अंदर से दूसरी साइड से बाहर निकलता है। ऐसे करके आपको डालना पड़ता है, तो फिर यहाँ से बाहर निकलता है। ऐसा करके पूरा पात्र का पानी अंदर घुसाना है और यहाँ से बाहर निकालना है। तो साइनस के अंदर जो वायु कोतर है, वहां जो कफ भरा पड़ा है वो वो नमक वाला पानी जाएगा, थोड़ा वार्म होगा तो उसको पिघाल देगा और पानी के साथ पूरा बाहर निकल जाएगा और आपको तुरंत तुरंत राहत हो जाएगी साइनस के हेडेक में। तो योग के अंदर काफी शरीर शुद्धि के रास्ते हैं षटकर्म में, बहुत अच्छे। अच्छा, डाइजेस्टिंग सिस्टम गलत है तो आप शंख प्रक्षालन विधि कर सकते हो। आपके जठर में पित्त ज्यादा इकट्ठा हो गया और पित्त यहाँ सर पे चढ़ गया है और हेडेक है, आपको भारी भारी लग रहा है, तो आप पित्त निकालने के लिए हाँ, वॉमिटिंग की जो है प्रथा, पानी पी लो और वॉमिट कर लो, निकाल दो। तो गज करनी क्रिया इसको बोलते हैं, जब पानी पियो और उल्टी करके निकाल दो, तो वो भी आपका पित्त कम हो जाएगा, तो हेडेक कम हो जाएगा। तो इससे भी आप कर सकते हो। तो हेडेक के रियल कारण ढूंढ के आपको इसके पीछे ट्रीटमेंट कर सकते हो। हम तो ऐसा ही मानते हैं कि कचरा ही सारी बीमारी की जड़ है। आपकी आंतों में हो सकता है, आपके जठर में हो सकता है, आपके खून में हो सकता है, आपके ऑर्गन तक कचरा होता है। सब जगह ज्यादातर बीमारी कचरे की है। तो आप योग करके कचरा निकालिए, यो षटकर्म करके बॉडी सफाई कर लीजिए। हाँ, नेति में यहाँ से पानी डालना है, धोती धोती की भी प्रक्रिया है। मान लो आप पानी पी के उल्टी करके नहीं निकाल पा सकते हो तो आप कपड़ा भी खा खा लो लंबा, दो एक दो इंच पट्टी लंबी, पंद्रह बीस फीट, जठर में भर लो और फिर वापस निकालो, तो पित्त या तो कफ वो सब बाहर आ जाएगा। तो षटकर्म योग शास्त्रों में बताए हैं, तो वो उससे भी आप सफाई कम। बस्ती जिसको हम एनिमा बोलते हैं, हाँ, संजीवनी क्रिया भी बोलते हैं उसको। तो ये बस्ती जो है वो एक टाइप का आपकी बड़ी आंत की सफाई के लिए है। हाँ, सर शंख प्रक्षालन विधि में तो यहाँ से पानी पीना है, इतना जल्दी जल्दी पीना है कि वो पानी, साफ पानी आपकी आंतों से खून में चला जाए, इससे पहले वो आंतों में आगे निकल जाए और आपको पीछे से पूरा पानी निकलना चालू हो जाए, इतना पानी आपको पीते रहना है। और यहाँ से जैसे साफ पानी पिया है वैसा बाहर पीछे निकले, वो साफ पानी आए तब तक आपको ये क्रिया करनी है। तो सुबह में आप चालू करोगे तो दोपहर तक ये क्रिया चलती है और कम, कम से कम 15-20 लीटर पानी हाँ, लोग पी जाते हैं और पीछे निकाल देते हैं। तो ये क्रिया भी हो सकती है बॉडी क्लींजिंग के लिए। तो माइग्रेन और जैसी बीमारियों में भी ये भी अक्सर काम करता है, योग की एक क्रिया है सफाई की। तो योग के अंदर भी उसके रास्ते हैं, लेकिन ये थोड़े जो प्रयोग है वो आपको कोई योग आचार्य या योग टीचर के साथ में रह के करना पड़ेगा, इसके अलावा आप नहीं कर सकते। ठीक है। योगाहार में क्या रास्ता है, तो हम तो आपको सिंपल सी बातें बताते हैं कि आपको कुछ भी समस्या है, हेडेक है, बीपी बढ़ा है, डायबिटीज है, थायराइड है, कॉन्स्टिपेशन है, कुछ भी है, इसके पीछे ज्यादातर क्या प्रॉब्लम है? कचरा। कहाँ कहाँ? तो आपकी आंतों में छोटी बड़ी, आपके खून में, आपके ऑर्गन में कचरा निकाल लीजिए, आधी बीमारी ऐसे ही ठीक हो जाएगी। अब आंतों में से कचरा निकालना है तो मल शुद्धि पाउडर ले लीजिए, छोटी आंत का कचरा बड़ी में, अच्छा बड़ी में इकट्ठा हुआ है, एनिमा ले लीजिए, साफ हो जाएगा। तो डाइजेस्टिंग सिस्टम का कचरा साफ, आपकी समस्या में राहत। खून की समस्या, खून में कचरा बढ़ गया है तो हर रोज एक टाइम का उपवास कीजिए, हाँ, चौबीस में से आठ घंटा खाइए, सोलह घंटा खाना बंद कर लीजिए, तो आपके खून में जो कचरा है वो निकलता जाएगा, चाहे कफ होगा, चाहे पित्त होगा, चाहे वायु होगा, जो भी है। तो कफ, पित्त, वायु किसी का भी प्रकार का कचरा है तो वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। तो खाने में समय फिक्स कर लीजिए। खट्टे फल भी सफाई काम करके दे देते हैं। हाँ, पित्त बढ़ रहा है तो उन लोगों को नहीं लेना चाहिए खट्टा। वायु और अगर कफ प्रकृति वाला खट्टा फल लेगा तो चलेगा, तो इससे आपकी सफाई हो सकती है। दूसरी समस्या क्या होती है, आ, कचरा निकल गया तो आधा फायदा हो गया। अब मेंटेनेंस का अभाव का है, तो मेंटेनेंस का अभाव का है तो आपको हरी पत्ती खानी है, जिसमें कारीगर भी मिल जाएंगे, रिपेयरिंग का सामान मिल जाएंगे। तो सिंपल सा तरीका है हमारा योगाहार का। नहीं आपको एक्सरसाइज करनी है, नहीं आपको नाड़ी चेक करनी है, नहीं आपको कफ पित्त वायु चेक करना है, नहीं दवाई खानी है। आप सिंपल से अपने आप ही ठीक कर सकते हो अपने आप को, कोई डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़ती है। और ये नेचुरल तरीका है, इसमें कोई, कोई है ही नहीं, कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है, ये ट्रीटमेंट है ही नहीं।
डाइट में चेंज कर लो, क्या खाना है, कब खाना है, किस तरह खाना है, ये समझ लो, आपको आराम से फायदा हो जाएगा। तो यहाँ आपको NDS में एक्स्ट्रा क्या ध्यान रखना है, तो आपको पहले तो पेट साफ करने के लिए मलशुद्धि का प्रयोग कर लीजिए, हरी पत्तियों का रस ले लीजिए। हाँ, इसमें हेडेक वाले को खट्टे और तीखे मीठे ऐसे स्वाद ज्यादा नहीं लेने हैं, ये आपको थोड़ा एक दो दिन के लिए थोड़ा ध्यान रखना है हेडेक वाले को, कि भाई खट्टे फल ना ज्यादा ले, मीठे फल ज्यादा ना ले, तीखी चीजें भी ना ले। हाँ, इसीलिए पत्तियां है, ककड़ी है, हाँ, टमाटर है, नहीं खट्टे होने चाहिए, नहीं मीठे हो, मीठे तो होते ही नहीं है टमाटर, खट्टे नहीं होने चाहिए, पके हुए। करेला ले सकते हो आप, वो आपको फायदा करेगा। तो ऐसी चीजें जिनको पित्त के हिसाब से हेडेक रहता है तो वो मीठे फल ले सकते हैं, पित्त के हुए। तो इतना आपको आहार में थोड़ा दिन ध्यान रखना है, एक दो दिन रसाहार पे रहिए, आप अपने आप हेडेक में आपको राहत हो जाएगी, ठीक है। और हरी पत्ती के साथ आप लेते हैं, दिन में तीन चार ग्लास हरी पत्ती का रस पिए, बाकी आपको जो सूट होए और अच्छा लगे वो रसाहार पे रहिए, आपको जल्दी राहत हो जाएगी। जिन लोगों को हेडेक की समस्या होती है उन लोगों को फिर नींद नहीं आती है, तो नींद के लिए उनको हमने एक बढ़िया चीज बनाई है जो आज की उपयोगी प्रोडक्ट में है। नेचुरल नींद लाने के लिए हमने वलेरियन नाम की एक औषधि आती है, उसका एक्सट्रैक्ट निकाल के साउंड स्लीप, आपको गाढ़ी नींद आ जाए उसके लिए एक कैप्सूल बनाया है, वो आप ले सकते हो। लेकिन ये दवा जो है वो आपको बेहोशी नहीं लाता है। हाँ, जैसे आप डॉक्टर के पास जाए, डॉक्टर को बोलो साहब मुझे नींद नहीं आ रही है, तो वो दवाई दे देगा क्या? तो नींद की आप जैसे खाया दस मिनट में आपको नींद आ जाएगी तुरंत। तो वो आपको क्या करता है, बेहोशी में डालता है। तो हमारी ये जो आयुर्वेदिक दवा है वो बेहोशी वाली नहीं है, आपको नींद नहीं लाएगी, लेकिन क्या करेगी, आपके मगज में जो केमिकल लोचे हो रहे हैं इसके हिसाब से जो नींद नहीं आ रही है उसमें आपको सपोर्ट करेगा। यानी कि आज दवाई चालू करोगे तो हफ्ते हफ्ते तक ये दवाई लेने के बाद आपको धीरे धीरे नेचुरल नींद आनी चालू हो जाएगी। तो एक खास ध्यान रखना है। और सोने का जो आपका रेगुलर टाइम हो इससे दो घंटे पहले आपको एक गोली पानी के साथ उसको ले लेना है, बस इतना करना है। इसकी कोई साइड इफेक्ट होती नहीं है। हाँ, ज्यादा भी नहीं लेना है, जब एक एक गोली ले लीजिए, आपको चार छह दिन से ले के अंदर ही आपको इसका रिजल्ट देखना चालू हो जाएगा। तो ये उपयोगी प्रोडक्ट भी आप प्रयोग में ले सकते हो।
काम की बातों में पढ़े लिखे लोग बुद्धिमान होते हैं, ले बुद्धिमान ही हो या जो बुद्धिमान है वो पढ़ा लिखा ही हो, ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं। मैंने अभी एग्जाम्पल दिया ना कि सरकार के आयुर्वेद का एग्जीबिशन था, इसके अंदर बिना पढ़े लिखे नाड़ी वेद उन्होंने बिठाए थे कि वो लोग नाड़ी देख के आपकी ट्रीटमेंट, आपकी प्रकृति चेक करके देखते थे। तो वो पढ़े लिखे नहीं है लेकिन वो बुद्धिशाली है। क्यों? क्योंकि वो नाड़ी चेक करके आपको आपकी रोग की समस्या का हल निकाल सकते हैं। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि जो आपका समाधान करने वाला है, आपकी समस्या का हल करने वाला पढ़ा लिखा ही हो, ऐसा जरूरी नहीं है। ठीक है, उसके लिए एक एग्जांपल आपको देता हूँ। एक साइंटिस्ट था, बहुत नामी साइंटिस्ट था, वो बिल्लियों पे प्रयोग कर रहा था। तो बिल्लियों को रखने के लिए जो उसका घर बनाया था, तो उसके अंदर एक ही घर में दो बिल्ली, एक छोटा बच्चा था और एक बड़ा बड़ी बिल्ली थी। तो दोनों को अंदर, घर के अंदर जाने के लिए उन्होंने दो अलग-अलग होल बनाए थे, एक छोटा बनाया था और एक बड़ा होल बनाया था। किसी ने पूछा कि साहब ऐसा क्यों, आपने दो होल क्यों बनाए हैं? तो उन्होंने क्या बताया कि भी ये छोटी बिल्ली है इस होल से जाएगी छोटे में से, और बड़ी वाली है बड़ी में से जाएगी। तो उन्होंने उसको पूछा कि क्या ये बड़े होल में से छोटी बिल्ली नहीं जा सकती? लेकिन उनको ये माइंड में नहीं आया था, ये साइंटिस्ट था, लेकिन उसको ये बात सोच में नहीं आई कि भाई ये बड़ा होल है तो इसमें छोटी भी जा सकती है, इसमें दो होल करने की क्या जरूरत है। बस यही बात आप समझ लो। हाँ हाँ, आज ये जो चल रहा है ना माहौल कोरोना के नाम, बस ऐसा ही है। हाँ, हमको दिखाई रहे पढ़े लिखे, लेकिन वो बुद्धिशाली इतने नहीं है जितने होने चाहिए। हाँ, लॉजिक में गड़बड़ी लगती है। हाँ, डिग्री है लेकिन समझ नहीं है। हाँ, ये कोरोना के नाम लोगों को डरा डरा के मास्क पिन दे दिए, पीपीई किट दिलवा दी। हाँ, मैंने ऐसा सुना था कि चाइना ने कोरोना आने से पहले दुनिया के सारे देशों में जहां पीपीई किट बनती थी वो सारी उन्होंने खरीद ली थी। हाँ, और जब कोरोना आया तो सबको उन्हीं की किटें हाँ, दस दस गुना भाव से वापस दे दी। तो उन्होंने पीपीई किट का भी व्यापार कर लिया, मास्क का भी व्यापार कर लिया, ऑक्सीमीटर का भी व्यापार कर लिया, दवाइयों का भी व्यापार कर लिया। बच्चे को स्कूलें बंद करवा ली, स्कूलों बंद हो गई और ऑनलाइन एजुकेशन के नाम से हर बच्चे को मोबाइल पकड़ा दिया। कहाँ से आया? चाइना से आया। पूरे दुनिया के लोगों के पैसे उन्होंने खींच लिए। हा? डरा डरा के डब्ल्यू एच ओ के साथ इकट्ठा होके लग रहा है कि उन लोगों ने नई जरूरत थी वो चीजें भी आपके पास करवाई है।
तो हमारा आयुर्वेद, हाँ, लंघनम परम औषधि, एक ही वाक्य का उपाय था, एक ही दिन का सवाल था। पूरे देश के लोगों ने एक दिन निर्जला फास्टिंग कर लिया होता तो कोरोना आगे बढ़ने वाला ही नहीं था, बढ़ने वाला ही नहीं था। ये ये सब करने की झंझटबाजी ही नहीं थी। लेकिन हाँ, जो कह, कहावत है कि जितने ज्यादा बड़े इतने खोटे, हाँ, जितने बड़े इतने खोटे, तो ये हालत हमारी हो रही है, हम देख रहे हैं, ठीक है। तो जो लोगों ने कोरोना में एलोपैथी की ट्रीटमेंट करवाई है उनके शरीर में रिकवरी लाने के लिए कोरोना की किट जो है वो बहुत काम की है। आपके शरीर में जो समस्या घुस गई है उसमें से बाहर आने के लिए पूरी एक किट बनवाई है हमने, ये मंगवा लीजिए और कैसे उपयोग करना है हमको पर्सनली कांटेक्ट कर लीजिए। तो योगाहार जो है वो शरीर की सफाई, शरीर का खुराक और सावधानी, ये तीन बातें समझाता है। तो ये आठ मुद्दे का योगाहार है, उसका पूरा चित्र यहाँ दिखाई दे रहा है आपको। आपको शरीर में कहाँ कचरा इकट्ठा होता है, शरीर को कौन सा खुराक देना चाहिए, कब देना चाहिए, कैसे देना चाहिए, क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, हाँ, कौन से खुराक में ताकत मिलेगी, कौन से में रिपेयरिंग का सामान मिलेगा, कौन सा खुराक कारीगर देगा, और आप जो स्वाद खाओगे वो भी क्या करेगा, वो सारी बातें एक ही चित्र में मैंने कवर की है। और ये सारी बातें आपको समझने के लिए हमारी YouTube channel में योगाहार का पूरा कोर्स एक बार जरूर देख लेना चाहिए। इसकी ई बुक भी अवेलेबल है अमेज़न किंडल पे, और फूड विथ लाइफ योगाहार नाम की दूसरी YouTube channel है जहां आपको रॉ फूड की अच्छी अच्छी रेसिपी मिल जाएगी, तो वो भी आप देखते रहिए। और ये छोटा सा मैसेज आप कहीं कुछ प्रिंट करवाते हैं तो करवाइए, इससे समाज का भला होगा, लोगों का भला होगा, लोगों तक सच्ची और काम की बातें पहुंचेगी। कल हम दोबारा दूसरे नए प्रश्न पे चर्चा करेंगे, तब तक नमस्कार।